अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं सामिया और आप सबका तहे दिल से वेलकम करती हूं samiah ki duniya में। और कैसे हैं आप सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक हूं, बहुत मज़े में हूं अल्हम्दुलिल्लाह। और देखें जी, आज मैं अपनी छत पर आ गई हूँ और ये कितने प्यारा प्यारा सा मंज़र दिख रहा है, आप लोग भी देख रहे होंगे। ये जो है ये कौवे हैं <laughs> और यहाँ पर चीलें हैं और मैं तो बहुत ही लुत्फ़ ले रही थी इस चीज़ का। देखें जी, इनको मैं खाना खिला रही थी और मुझे बहुत अच्छा लगता है ये। और जब ये लोग आते हैं और खाते हैं दिल को एक बहुत ही अलग सुकून मिलता है। तो बस जी, ये मैं आज के मेरे दिन की शुरुआत थी और बाकी वैसे मेरा सारा काम ऑलमोस्ट हो चुका है, थोड़ा बहुत किचन का काम रह गया है, वो मैं अभी इन लोगों को खाना खिलाकर और जाकर दोबारा से करूँगी। और आप लोगों के लिए एक बड़ी अच्छी सी रेसिपी लेकर आई हूँ, तो चलिए चलते हैं मेरे किचन में। तो आज मैं आप लोगों के साथ जो शेयर कर रही हूँ वो है arbi gosht की रेसिपी। तो देखें जी, मैं मुझे बाद में एहसास हुआ कि ये जो है सही से पूरा वीडियो आया नहीं है, गोश्त इसमें से मिसिंग है। तो चलें हम फ़िलहाल स्टार्ट करते हैं। और जी देखें, ये जो है मैंने प्याज ली हैं, चार जो है मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे मैंने, जो मैंने लंबे लंबे कट कर लिए थे। और जी इसके बाद मैं जो है ये देखें अरवियाँ आपको दिख रही होंगी, सॉरी आपको पूरा वीडियो नहीं सही से दिख रहा है, आगे दिख जाएगा। और जो है अरवियाँ जो है ना मैंने धोकर जो है छील कर, छी, छील कर सॉरी मैंने धोकर फिर इसको फ्राई कर लिया था। और जी ये तीन पाव के करीब जो है ये गोश्त है, मटन है। और जो है सॉरी वो नहीं आया, मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं हुआ। अच्छा ये मैंने हाफ़ कप ऑयल ले लिया था इसके लिए। और अरवियाँ हमारी हाफ़ के जी और तीन पाव हमारा गोश्त था मटन का। अच्छा ये इलायची मैंने चार ले ली थी, हरी इलायची। हाफ़ टी स्पून जो है मैंने ज़ीरा लिया है और वन टी स्पून जो है मैंने हल्दी ली थी। और वन टेबल स्पून मैंने जो है वो नमक का लिया था। और ये one and half tea spoon जो है देगी मिर्च है ये, और नॉर्मल मिर्च नहीं है, देगी मिर्च है। और ये मैंने थ्री टेबल स्पून फुल भर के जो है ये धनिया पाउडर लिया था। और ये फाइव टू सिक्स हरी मिर्चें थी। और जी देख लें जी, थोड़ा सा हरा धनिया आ, कटा हुआ है। और बस जी इसमें यही चीज़ें जानी हैं। और जो है आगे जो है मैं अब आपको दिखाती हूँ। अच्छा अच्छा सॉरी, इसके अंदर लहसुन अदरक मिसिंग है, तो मैंने जो है लहसुन अदरक का जो है पेस्ट अभी अलग से मैं आप लोगों को दिखा दूँगी। तो बस जी मैंने ये गैस ऑन कर लिया। अच्छा जी ये वही गैस है जो मैंने आपसे बताया था ना कि मैं लेकर आ गई हूँ सिंपल वाला, तो वही था ये। अब मैं इस पर आज मैंने अपने किचन के अंदर ही बनाई थी ये वीडियो। तो देखिए जी मैंने कुकर के अंदर जो है ऑयल डाल दिया है और अब मैं ये चेक कर रही थी कि गर्म हो गया है, तो अब मैंने इसमें जो ज़ीरा था वो मैंने इसके अंदर डाल दिया है। तो ज़ीरा डालने के बाद जो है अब मैं इसके अंदर हरी इलायची डाल दूँगी। अच्छा ये मुझे ऐसे लगा कि जो है ये सही से दिख नहीं रहा है, तो एक्चुअली थोड़ा सा ना मैं समझ नहीं पा रही थी कि किस तरीके से सेट करूँ, सॉरी उसके लिए मुझे माफ़ कीजिएगा। और जो है देखिए मैंने हरी इलायची डाल दी है और अब ये मेरा ऑयल जो है ये गर्म हो गया था। तो अभी भी मुझे अंदाज़ा अब हुआ बाद में कि अभी भी बहुत अच्छे से दिख नहीं रहा है, तो उसके लिए माज़रत चाहती हूँ। और लेकिन आपको रेसिपी पूरी समझ में आएगी इंशाअल्लाह।
तो अब मैंने इसके अंदर ना ये जब दोनों चीज़ें हो गई थी तो मैंने इसके अंदर प्याज डाल दी थी। प्याज को जो है हम ना हल्का सा बस पिंक करेंगे, इसको बहुत ज़्यादा नहीं भूने भानेंगे और ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है हमको। बस देखिए हल्का सा जो है पिंक पिंक सी होने लगी है ना, तो बस इतना ही हम इसको रखेंगे, है ना। और ये ऐसी अच्छी लगती है, ये पूरा जब गोश्त वगैरह होगा तो ये गल जाएगी। अच्छा देखें जी, लहसुन अदरक उसमें ना मिसिंग था, तो मैंने इसमें टू टेबल स्पून जो है भर के आ, मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट ले लिया है। तो बस अब मैं हल्का सा इसको चला रही हूँ ताकि मिलजुल सा जाए। और जी ये देखें, ये मटन जो है ये मैंने अब इसके अंदर डाल दिया है। और अब हम लहसुन अदरक के पेस्ट में और ये प्याज के साथ जो है मटन को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, ताकि जो है इसकी कुछ भी कचांद है, जो भी स्मेल है वो निकल जाएगी। तो बस हम जी इसको कर रहे हैं। और आप बताइए आप लोग कैसे हैं सब लोग, और क्या चल रहा है आप लोगों की लाइफ में? मेरी लाइफ तो बड़ी मज़े की चल रही है अल्हम्दुलिल्लाह। और जी देखिए मैंने इसके अंदर हल्दी डाल दी है और बस अब मैं थोड़ा सा ना इसको हल्दी के साथ भी थोड़ा सा ऐसे ही फ्राई सा कर लूँगी, क्योंकि हल्दी से भी ना जो है इसकी स्मेल जो है वो चली जाती है बिल्कुल मटन की। थोड़ा चिकना गोश्त है तो मुझे लगा कि जो है इसको अच्छे से भून लिया जाए पहले, क्योंकि वैसे मैं जो मेन भुनाई है देखें वो तो बाद में होगी, है ना। तो अभी मैं तो ये हल्का फुल्का सा ये सिर्फ इसकी स्मेल वाला जो मकसद है मेरा, जो इसकी स्मेल निकल जाए, तो थोड़ा सा लहसुन अदरक और हल्दी के साथ मैं इसको भून रही हूँ। और अब जी इसमें जो नेक्स्ट जाएगा वो है लाल पिसी हुई मिर्च जो है, ये अच्छा देगी मिर्च है, आप लोग यही डालिएगा, इससे क्या है कलर भी बहुत अच्छा आता है और जो है ये बहुत तेज़ भी नहीं होती है। तो मैंने इसमें फिर नमक डाल दिया और धनिया पाउडर डाल दिया है। तो बस अब जी मैं इसको सब चीज़ों को जो है एक साथ मिक्स कर लूँगी। तो बस अब देखें जी ये जद्दोजहद चल रही है हमारे मिक्स करने की। और मुझे फ्रेंड्स आप लोगों से कहना था कि प्लीज़ मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। तो ये मेरे लिए बहुत अच्छा सपोर्ट करेगी मेरे चैनल के लिए, तो प्लीज़ मेरी हेल्प कीजिए इस चीज़ के लिए। और देखें जी मैंने इसके अंदर जो है पानी डाल दिया है ताकि जो है ये हल्का सा मतलब थोड़ा ड्राई ड्राई हो रहा था, क्योंकि मैं जो है इसमें सीटी लगाऊंगी। अच्छा मेन जो भूनते हैं ना हम लोग जो है मैं इसके बाद में ही भूनूंगी, इससे पहले अभी इसकी कोई भुनाई नहीं होगी। बस जो थोड़ा हल्का फुल्का मुझे करना था वो मैंने लहसुन अदरक और हल्दी डाल के कर दिया। तो अभी मुझे थोड़ा पानी कम लग रहा है तो मैं सोचूँ थोड़ा सा पानी और डाल दूँ। तो देखिए जी मैंने थोड़ा सा और पानी इसमें डाल दिया है। तो बस अब मैं इसका जो है ना ढक्कन लगा दूँगी और ताकि फिर जो एक सीटी आ जाएगी, तो एक सीटी आने के बाद ये हल्की आंच पर जो है पकेगा तकरीबन आठ से दस मिनट।
तो जी आप लोगों को भी सुनाई दी होगी, जो है बीच में अजान होने लगी थी तो मैं इसलिए ख़ामोश हो गई थी। और अब जी ये मेरा हो चुका है, अब ये मैंने जो है इसकी सीटी खोल दी है और अब देखें आप ये कितना प्यारा सा इसमें कलर आ गया है। और जी ये मेरा तकरीबन जो है ये गल चुका है। अब मैं ऐसे जो है देख लेती हूँ, अभी इसको चलाऊँगी थोड़ा सा कि सही से हो गया है कि नहीं। और फिर मुझे अभी देखती हूँ, चेक करके देखती हूँ कि गोश्त इसका गला है कि नहीं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना, नहीं गलता है टाइम पर और कभी-कभी गल जाता है। तो देखते हैं जी, देखें जी बड़ा बेहतरीन सा गल गया है। हाँ जी हाँ जी बिल्कुल गल चुका है। तो बस अब जी मैं इसकी बहुत बेहतरीन करके भुनाई करूँगी। मेन भुनाई जो है वो अब होगी इसकी। और पहले तो जी बस वो स्मेल के लिए करा था और अब देखें जी ये मैं खूब अच्छे से इसको भून रही हूँ। और देखें भूनते भूनते मेरी टाइल्स का, गैस का क्या हाल हो चुका है, ये सभी के साथ होता है। और ये एक एक चीज़ आप पकाइए उसके बाद सफाई तो पूरा किचन मांगता है। तो बस देखें जी बहुत अच्छे से ये भुन रहा है। और अब मैं इसके अंदर जो मैंने कटी हुई हरी मिर्चें रखी थी अब मैं वो डाल दूँगी। और अब इसके अंदर जो है देखें क्या जाएगा। एक चीज़ सॉरी मैं आप लोगों को दिखाना भूल गई थी, और ये है देसी घी। अच्छा प्लीज़ फ्रेंड्स देसी घी ज़रूर डाला करें आप। कुछ भी इस तरीके की चीज़ बनाएं, आलू गोश्त हो गया, arbi gosht हो गया, कोई भी चीज़ आप मटन की बनाएं तो उसमें ज़रूर डालें थोड़ा सा देसी घी। ये मैं आपको टिप बता रही हूँ, यकीन करें इतना सौंधापन आता है टेस्ट में, बहुत ज़बरदस्त। अच्छा मैंने जो है ये फ्राई करके जो अरबी रखी थी अब मैंने वो भी इसके अंदर डाल दी हैं। तो देखिए कितनी अच्छी सी लग रही हैं और ये बड़ा मज़ेदार सा बन जाएगा अभी। और अब मैं इसमें शोरबा लगा दूँगी। तो देखें थोड़ा तो अभी भी मुझे गाढ़ा लग रहा है, थोड़ा सा मैं अभी और इसमें आ, पानी डालकर, और तो क्योंकि बहुत गाढ़ा नहीं अच्छा लगता है, हल्का सा पतला पतला ही अच्छा लगेगा। तो देखें थोड़ा सा पानी और डाल दिया है। और अब जी इसके अंदर जाएगा थोड़ा सा हरा धनिया, उसका फ्लेवर बड़ा मज़े का आता है इसके अंदर। सीटी लगाने से पहले ही आप लोग हरा धनिया डाल दीजिएगा, बाद में तो डलेगा ही, बट पहले भी। तो अब दोबारा से इसमें अरवी के साथ, क्योंकि अरवियों को भी गलना है, तो मैं इसके जो है एक सीटी आने के बाद जो है दो मिनट पकाऊंगी। दो मिनट में जो है अच्छे से गल जाएंगी अरवियाँ। तो अब जी मेरे पूरे दो मिनट हो चुके थे, लेकिन मैंने क्या करा था ना कि इसको ऐसे ही छोड़ दिया था, विसल जो है इसकी निकाली नहीं थी, तो ताकि मैंने कहा खूब अच्छे से हो जाएगा। तो देखें आप कितना बेहतरीन हुआ है ये, ज़बरदस्त हमारा arbi gosht जो है तैयार हो गया है। अच्छा फ्रेंड्स मैं एक चीज़ आप लोगों को बता दूं कि मेरा ना थोड़ा इसमें जो है ऑयल ज़्यादा हो गया है। वो उसकी वजह यह है कि एक तो ये गोश्त बहुत ज़्यादा चिकना था और मैंने ऑयल तो सही डाला था, बट मुझे अंदाज़ा नहीं था ना देसी घी का, मैंने फिर वो बाद में डाला, तो इस वजह से कुल मिला के बहुत हो गया था। तो अच्छा मैंने इस वक्त तो नहीं, लेकिन बाद में जो है मैंने इसका जो है सारा जो ऑयल है वो एक तरफ कटोरी में निकाल लिया था ताकि ओवर ना लगे।
और यकीन करें आप, ये बेहतरीन बना था, बेहतरीन जिसे कहते हैं। और आप लोग प्लीज़ मेरी रेसिपी से बनाइएगा और यकीन कीजिए कि ये बहुत ज़बरदस्त बनेगा। आप लोग मुझे दुआएं देंगे <laughs> और दुआओं की आप सभी को पता है कि मुझे बहुत सख्त ज़रूरत है, तो प्लीज़ मेरे लिए आप लोग दुआ करते रहा करें। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अपना ख़याल रखिएगा, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।